हलो दोस्तों नमस्कार उमेटिकाचलर के माध्यम से जितने भी EPS 95 पिंस्टनर से आप सब का स्वागत है दोस्तों आज में बात करने वाला हूं जो उत्रप्रदिश के रहा प्रांतिय अध्याक्ष मारिनी प्रदीप श्रिवास्तों जी हैं उनके द्वारे एक पत्र मारिनी प्रदान मत्री जी को लिखा गया है अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों सबसे पहले देखिए उपर लिखा हुआ है प्रदीप श्रिवास्तों अध्यक्ष EPS 95 राश्टिय संगर्ष समिती उत्तर प्रदेश सेवा में मानेनी स्री नरेद मोदी जी प्रदान मत्री भारत सरकार शेवन लोग कल्यान मार्ग न्यू दिल्ली और यहाँ पे कोड डाला गया है 110011 आगे लिखा गया है द्वारा द्वारा है किसके द्वारा यह आप थोला सा देख लिए मानेनी स्रांशन महोदे उत्तर प्रदेश जी के द्वारा इस अनुडोत के साथ आप अपने ब्यक्तिगत प्रयाज से मानेनी प्लहन मत्री जी से EPS 95 के ब्रिद अलप पैंसन धारकों के लिए प्रयास करें जो आपके छत्र के मतदाता भी है पत्र की एक पत्राष्ट्र संगर्श समयति को भी उपलद कराने का कश्ट करें आगे लिखा है महोदे यह किसके लिए था यह था मानेनी सांशन महोदे जो उत्तर प्रदेश के उनके लिए कि इस अनुरोध के साथ आप अपने बेक्तिकद प्रियास से मौनने परद्हान मत्रजी जी से EPS 95 ऄर्फ के अल्प पैंशन ठारकों के रिए प्रियास करे जो प्रदेश के राष्टिय अद्यक्ष उत्तर प्रदेश के राष्टिय अद्यक्ष जो प्रदीप कुमर्श वास्तो जी उन्होंने रिक्वेस्ट किया है इसके बाद में महोद है आपको सुमर्ण है कि EPS 95 प्राष्टिय संगर समती का प्रतिनी दिमंडल दो बार 4-3-2020 वा पांच-8-2021 को मालिनी मत्रवा सांशद श्रीमती हेमा मालिनी जी के साथ आपसे मिलकर EPS 95 के पेंसनर्स के समस्याओं से अवगत कराया गया है EPS 4 के द्वारा पेंसन ब्रिदी में सरकार के द्वारा अतरीक बजट में प्रवधान न बता कर वर्सों से पेंसन ब्रिदी का प्रस्ताव नहीं भेजा जाता है EPS 4 के पास पर्याप्त फंड है फिर भी अगर फंड की आवा सकता है तो आगामी बजट में प्रयाप्त धन की विवस्ता का नियूंतम पेंसन शाथ जार पॉन्स रुपया प्रती माय और मागाई भत्ता का अर्मोधन करने की क्रिपा करें और साथ ही सभी पेंसनर्स को अधम सी यह तो साफ हो जाता है इस पत्र में साफ लिखा गया है कि EPFO के द्वारा प्यंसन ब्रिद्धी यहां देखिएगा मैं फर्स सिकंड थर्ड लाइन में देखिएगा बीच सही देखिएगा EPFO के द्वारा प्यंसन ब्रिद्धी में सरकार के द्वारा अतरिक्त बजट में प्रवधान न बता कर वर्सों से प्यंसन ब्रिद्धी का प्रस्ताव नहीं भेजा जाता है EPFO के पास परियाप्त फंड है फिर भी फंड की आवशकता है तो आगामी बजट में परियाप्त धन की बेवस्ता कर नियुंतम पेंसन 7500 उर्पे प्रति महाय और मागाई भत्ता का सासात में ये क्या है मुफ्त चिकिक्सा के लिए आईश्मान योजना से जोड़ने की क्रिप प्रदेश के राश्टी अध्यच्छ जो मानिने सी श्रिवास्तों जी का प्रदीप कुमार श्रिवास्तों जी का ये लेटर है जो मानिने प्रधान मंत्री जी को लिखा गया है ताकि जितने भी EPS 95 पेंसनर से उनको उनके बड़ी हुई पेंसन के रकम मिल जाए और जितने भी EPS 95 पेंसनर से निरास हैं उनके जीवन में खुसाली एक बार फिर से वापिस आजाए दोस्तों इसी प्रयास के साथ में आपसे मैं एक रिक्वेश्ट करूंगा कि आप भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें चैनल दोस्तों मिलते किसी नए वीडियो म नवसकर जे हिंजे भारत